ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूँ CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में। क्या बोलता है पब्लिक, कुछ नया सीखने को तैयार है? Then let the game begin. चलो गाइस, सो स्टार्ट कर रहे हैं अपन लोग फेज थ्री का एक नया चैप्टर जिसका नाम है ADVANCED CAPITAL BUDGETING। और मैं आपको बताऊं क्या, न्यू सिलेबस में ये नया इंट्रोडक्शन है। और ये जो नया इंट्रोडक्शन है ना, देख के लगेगा कि यार ADVANCED CAPITAL BUDGETING, but एकदम फुद्दू सा है। जी हाँ, very very simple, very very easy. Last week मैंने कंप्लीट किया capital budgeting at CA intermediate FM level, तो वो मैंने पढ़ाया है उनको, ठीक है। और अब मैं पढ़ा रहा हूं से CA final ADVANCED CAPITAL BUDGETING decisions. Let me tell you, उनका लेवल, इंटर वालों का level is much better than अपना लेवल। जी हाँ, अब मैं तो दोनों पढ़ा चुका हूं तो मुझे पता है। सो बी हैप्पी गाइस। थोड़ा सा इसमें, अ, देखने में एडवांस्ड लग के लग सकता है कि ओ कुछ हाई फाई होगा, but when I am here not to fear at all. बहुत इजीली हो जाएगा। जितने भी मार्क्स का ये एग्जाम में आएगा उतने मार्क्स समझ लो आप आपके पॉकेट में गए। फुल फुल मार्क्स मिलने ही वाले हैं। बहुत अच्छा चैप्टर है and I think let's start on that note guys. क्या बोलते हो? बोलो बोलो, टेल टेल। चलो, so yes yes yes, so now capital budgeting के ऊपर थोड़ा सा एक स्टार्ट ले लेते हैं और फिर बाद में अपन लोग चलेंगे अपनी एडवांस्ड की कहानी पे। फ्रैंकली स्पीकिंग CAPITAL BUDGETING जो अपन ने इंटरमीडिएट लेवल पे पढ़ा है उसका कोई यहाँ पे कनेक्शन अनफॉर्चुनेटली नहीं है। मतलब है बट एकदम ना के बराबर। बट मैं क्या चाहता हूं कि उतना भी अपन लोग इंटर के CAPITAL BUDGETING को डिस्कार्ड ना कर दे, थोड़ा अपन लोग अपने लेवल पे रखे और फिर अपन लोग इसके एडवांस लेवल पे जाए। बाकी मैं अगर आपको वो कुछ इंटर लेवल का ना पढ़ाऊं, सीधा फाइनल लेवल का भी स्टार्ट करूं ना, तो परवाह नहीं, तो भी आप लोग समझ जाओगे रे, पूरा पूरा समझ जाओगे। और इसमें है ना थोड़ा कनेक्शन CAPITAL BUDGETING में, ये एडवांस्ड वाले CAPITAL BUDGETING में कनेक्शन है थोड़ा बहुत पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का। अब पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में तो तुम चैंपियन हो, ठीक है, तो अब वहां पे चैंपियन हो और ये उससे कनेक्टेड है, तो यहाँ पे भी चैंपियन बनने ही वाले हो देर सवेर। So let's start on that note guys. This chapter very important, will come in the exam for around 8 marks is what, uh, my prediction goes. So चलो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि CAPITAL BUDGETING क्या होता है। बोलो, what is CAPITAL BUDGETING? जो थोड़ा बहुत तुम लोग ने पढ़ा है, पढ़ा ही होगा I am sure, तो उससे आपको क्या लगता है व्हाट इज CAPITAL BUDGETING? ठीक है, कहना इससे एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है उसको इवेल्युएट करना, एकदम सिंपल मेरे को लैंग्वेज चाहिए तुम लोग का, मुझे कोई एकदम हाई फाई लैंग्वेज नहीं चाहिए, ना मुझे आता है ना मुझे पढ़ाना है वैसा। I just want to keep it as simple as I can. Inter level पे तो हम लोग ने बहुत सारी चीजें पढ़ी थी, इसमें बहुत लिमिटेड है, सो थैंकफुली टेंशन का बात नहीं है। ये देखो सीधा present value of cash inflows, यार इतना भी <laughs> डायरेक्ट मत हो जाओ कि सीधा मीनिंग में ही तुम फॉर्मूला यूज करना चालू कर दो। पहले बताओ तो सही CAPITAL BUDGETING होता क्या है बेटा, फिर मैं आपको, या चलो मैं ही बता देता हूं, ठीक है दो मिनट देता हूं आपको। Comparing inflows and outflows to see if it is beneficial, ये भी यार, ये तुम लोग, तुम लोग है ना आंसर्स कैसे दे रहे हो पता है, एक ऐसे आंसर्स दे रहे हो मेरे को जैसे कि तुम लोग का कोई यहाँ पे एग्जाम चालू है। अरे जनरल बात बताओ ना, कोई बच्चा आएगा तुम्हारे पास, कोई बच्चा आके पूछेगा बेटा CAPITAL BUDGETING क्या होता है, तो उसको ये सब बोलोगे comparing cash inflows with cash outflows. No, ये देखो ये लिख रहा है बिजनेस में फंड्स का प्रॉपर एलोकेशन। नहीं बेटा, उसको तो capital structure and cost of capital बोलते हैं। बिजनेस में फंड्स के प्रॉपर एलोकेशन को वो सब बोलेंगे। चलो ठीक है, अच्छा लगा ये देख के कि तुम्हारा इंटर का CAPITAL BUDGETING कितना स्ट्रांग है। चलो मेरे को पता चल गया मुझे क्या लेवल पे अभी ये स्टार्ट करना पड़ेगा चैप्टर को। CAPITAL BUDGETING का मतलब होता है, लिखो मेरे साथ साथ में लिखो, बहुत सिंपल सा चीज है। It is basically, it involves I would say project evaluation on the basis of cash flows, on the basis of cash flows. ठीक है, और जब मैं इधर प्रोजेक्ट की बात करता हूं तो what kind of projects are they? They are usually big projects. They are usually big projects involving Time frame of more than 1 to 2 years, more than that, है ना। प्रोजेक्ट को इवेल्युएट करना whether it is beneficial और not, yes, on the basis of cash flows. किस बेसिस पे? कैश फ्लोज के बेसिस पे। डन, लिख लो। चल, अब इसमें बहुत सारे मेथड्स होते हैं, अ, जिससे अपन लोग कैश फ्लो को इवेल्युएट करते हैं। पहला मेथड मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, and that is the most you can say used method, जिसको बोलते हैं अपन लोग NPV method, net present value method. So methods to evaluate capital budgeting project, methods to evaluate capital budgeting project, ठीक है ना। अब इसमें मेथड्स बहुत सारे हैं, ध्यान से मैं तुम लोग को पूरा आइडिया दे रहा हूं कि कौन से कौन से मेथड्स है। जैसा मैंने बोला, अभी मैंने इंटर में पढ़ा है तो मुझे तो एकदम फ्रेश है, तो कुछ चीजें इंटर की, कुछ चीजें फाइनल की है। सो इंटर की कौन सी चीजें होती है यहाँ पे? एक होता है नॉन डिस्काउंटिंग मेथड्स, जो तुम लोग पढ़ चुके हो, नॉन डिस्काउंटिंग मेथड्स। सो ये यहाँ पे आ जाएगा, ये पूरा पार्ट है CA Inter का। इसमें आ जाएगा पेबैक पीरियड, दूसरा ARR, accounting rate of return, फिर सेकेंड, अब उसके बाद आते हैं डिस्काउंटिंग मेथड्स। अब आते हैं डिस्काउंटिंग मेथड्स। अब ये तो पूरा का पूरा CA Inter का पार्ट है, तो ये तो अभी तुम लोग को है ही नहीं, ठीक है। डिस्काउंटिंग मेथड्स में क्या-क्या आता है? ये आता है discounted payback जो अपने को नहीं करना है, क्रॉस। मेरा पर्सनल फेवरेट, आपका भी फेवरेट होगा, नेट प्रेजेंट वैल्यू। सर ये वाला करना है क्या? हाँ ये वाला मतलब है नहीं बहुत ज्यादा, बट एटलीस्ट ये तो करें, वरना तो ऐसा फील ही नहीं आएगा कि CAPITAL BUDGETING किया। फिर बाद में है प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, ये वाला भी करेंगे थोड़ा सा, एक सम में खाली आई थिंक यूज होगा तो होगा। और फिर है आईआरआर, आईआरआर भी है नहीं, बट अपन लोग ने आईआरआर कहीं ना कहीं यूज होते रहेगा, तो I think it's pretty manageable. And then last जो प्योरली तुम लोग को आया है फाइनल लेवल पे, that is basically your techniques of risk analysis. Main जो अब CA Final का पार्ट है जिसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो देखो मैं क्या करवाने वाला हूं तुम लोग को, फिर भी आए के ना आए मैं तुम लोग को नेट प्रेजेंट वैल्यू करवाने ही वाला हूं। आए का ना आए मैं तुम लोग को प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स करवाने ही वाला हूं। मैं तुम लोग को प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स करवाने ही वाला हूं 101%। बट मेन CA FINAL में तुम लोग को क्या पढ़ना है, that is basically called as techniques of risk analysis. जी हाँ, yes, this is the main thing which we are going to be focused on. ठीक है सर, ये चैप्टर से कितने मार्क्स का आएगा? 8 मार्क्स, अप्रॉक्स 8 मार्क्स का। ऑलराइट गाइस, चलो प्लीज ये चार्ट बना लो। सो मेन अपने को पढ़ना क्या है, this is what we have to study. फटाफट ये चार्ट बना लो। जो ग्रीन एंड ब्लू में है वो अपन लोग एक टच बेस ले लेंगे और फिर टेक्निक्स ऑफ रिस्क एनालिसिस के ऊपर जाएँगे। फटाफट बना लो।
चल यस, सो यहाँ पे कोई बोल रहा है कि सर, अ, आईसीएआई की वेबसाइट पे चैप्टर वाइज वेटेज है न्यू सिलेबस का। If you are asking me, let me tell you, yes है। Can we rely on that? Absolutely not. Last time भी जब न्यू सिलेबस आया था ना, तो इंस्टीट्यूट ने अपना वेटेज दिया था सिलेबस का। दो अटेम्प्ट तक लगा फॉलो होगा, फॉलो होगा। आठ अटेम्प्ट हो गया उस न्यू सिलेबस का, एक बार भी वो वेटेज फॉलो नहीं हुआ कोई भी सब्जेक्ट में। सो, वो आईसीएआई है, वो कुछ भी कर सकता है। So we have to be prepared for everything, simple. And at this level, ठीक है, फाइनल लेवल, मुझे लगता भी नहीं है कि कोई वेटेज का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है या होना भी चाहिए। सब करके जाओ, जो आया उस हिसाब से अटेम्प्ट करो यार, सिंपल सी बात है, है ना। चल, so on that note we will move on. अब जो मेरे को चीजें करानी है यहाँ, मुझे करवानी है तीन चीजें, थिंग्स टू बी डन। सबसे पहला उसमें मैं करवाने वाला हूं एनपीवी, जिसको अपन बोलते हैं net present value. Net present value, ये वर्ड नेट क्यों यूज किया है, ठीक है ना, इसको प्रॉपरली डिकोड करते हैं। देखो बहुत इन डेप्थ भी नहीं जाऊंगा मैं, एक तो मैं तुम लोग को टाइम वैल्यू ऑफ मनी पढ़ा चुका हूं, टाइम वैल्यू ऑफ मनी का मेरा ओपन लेक्चर भी है, तो तुम लोग कभी भी जाओ ओपन लेक्चर देख सकते हो, यूट्यूब पे मैंने उसका वीडियो डाला हुआ है, तो उससे तुम लोग को प्रेजेंट वैल्यू और वो सब का आइडिया तो आते ही रहेगा, ठीक है। अब मैं बता रहा हूं तुम लोगों को कि नेट वर्ड यूज क्यों किया है। नेट वर्ड इसके लिए यूज किया है because जब अपन लोग ये कैलकुलेशन करते हैं, so what we do is we have a inflow जिसको अपन लोग माइनस करते हैं आउटफ्लो के साथ, तब जाके अपने को मिलता है रिजल्ट कि भाई क्या आया है, जिसको अपन लोग ने नाम दिया है एनपीवी, नेट प्रेजेंट वैल्यू। अब ये जो नेट वर्ड है इसके आगे लगा है वर्ड प्रेजेंट। प्रेजेंट क्यों लगाया है? Because we want everything in present value terms. We want everything in present value terms.
Got it? So present value terms क्या होता है? टाइम वैल्यू ऑफ मनी में अपन लोग अच्छी तरह से कर चुके हैं। Can I say we know what is present value? So आज अब क्या होता है, देखो प्रॉब्लम इस CAPITAL BUDGETING प्रोजेक्ट को इवेल्युएट करने में। मैं अगर आपको बोलता हूं, चलो अभी तुम लोग के साथ ही मैं ये गेम खेलता हूं, देखते हैं तुम लोग का क्या आंसर होता है। सपोज मैं तुम्हारे को बोलता हूं कि सुनना, ए सुनना, तू मुझे give me rupees 1 lakh today, I will give you rupees 2 lakh after 15 years. बोलो, क्या आप मेरी बात को मानोगे क्या? क्या आप मेरी बात को मानोगे क्या? क्यों नहीं मानोगे? क्योंकि आपको पता है आज से 15 साल बाद, हेलो, आज से 15 साल बाद इस 2 लाख की वैल्यू कुछ भी नहीं होगी, या कितनी होगी, बहुत कम, 1 लाख से भी कम होगी। तो इस 2 लाख जो मेरे को 15 साल बाद मिलने वाले, उसको मेरे को आज का वैल्यू देखना चाहिए, प्रेजेंट वैल्यू उसका मेरे को देखना पड़ेगा टू नो कि भाई हाँ मेरे को ये प्रोजेक्ट से कुछ बेनिफिट मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला है। ये जो इंश्योरेंस वाले होते हैं ना, ये एफ, एफ ए लोगों को खुफिया बनाते हैं। ये आपको बताएंगे आपके घर पे आके, आप अगर चार्टर्ड नहीं हो, आपके पास उतना नॉलेज नहीं है, तो आप बहुत इजीली खुफिया बन जाएंगे। ये आपको आके बताएंगे, ये देखो आज आपको 1 लाख भरना है, फिर 5 साल बाद हम लोग आपको हर साल 1-1 लाख रुपए देंगे आने वाले 3 साल तक। तो आपको क्या लगेगा, या नॉर्मल आदमी को क्या लगेगा? तो वो आपको बोलेंगे 3 लाख रुपए हम आपको देंगे 15 साल बाद। अरे मेरे भाई, 15 साल बाद तू जब मुझे 3 लाख रुपए देगा, तब इसका वैल्यू अगर मैं आज प्रेजेंट वैल्यू टर्म्स में निकालू तो मालूम पड़ता है यार कुछ भी नहीं है, चना कुरमुरा है, 5% रिटर्न भी नहीं है। So that is where it becomes very important कि कोई भी प्रोजेक्ट जो 1 साल से ज्यादा हो उसको अपने को प्रेजेंट वैल्यू टर्म्स में लेकर आने का और चेक करने का। और एनपीवी का काम वही है, वो चेक करता है कि बॉस आज के टर्म्स में, भाई मेरे, मेरा आउटफ्लो है ना, क्या हो जाता है पता है, आज का आज ही चले जाता है। इनफ्लो मेरे को over a period of time मिलता था, ये 1 साल का, ये दूसरे साल का, ये तीसरे साल का, वैसा ऐसा करके। अब ये अगर मैं देखते जाऊंगा ना तो over a period of time इसको मैं डिस्काउंटिंग करता हूँ। डिस्काउंटिंग का मतलब कंपाउंडिंग का मतलब सब समझता है तुम लोग को। टाइम वैल्यू ऑफ मनी देख लेना वापस से अगर नहीं याद है तो, open video on YouTube available.
सो अब उसको मैं जब मैं प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आऊँगा तो at that point in time, at that point in time मुझे पता चलेगा रियल में कि मैं आज के टर्म्स में कितना कमा रहा हूँ और कितना परसेंटेज मेरे को रिटर्न मिल रहा है, क्योंकि मैं उसी परसेंटेज के ऊपर अपने, अ, प्रोजेक्ट को डिस्काउंट करूँगा जितना मुझे, अ, रिटर्न चाहिए। Are you understanding guys? So that is where it becomes very important for us to evaluate a project based on this method, which is called as net present value, which is based on the formula present value of cash inflow minus present value of cash outflow. तो वर्ड यूज क्या कर रहा हूँ मैं बार-बार, present value of, of, of cash inflow, and दूसरा क्या वर्ड यूज कर रहा हूँ मैं, present value of cash outflow. Are you understanding guys? चलो क्लियर है। सो, उसका फिर रिजल्ट आ जाएगा नेट प्रेजेंट वैल्यू, उसका रिजल्ट आ जाएगा नेट प्रेजेंट वैल्यू, और फिर आप डिसीजन लोगे। क्या डिसीजन लोगे? अगर ये पॉजिटिव आया तो आप प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करते हो, अगर ये नेगेटिव आया तो आप प्रोजेक्ट को रिजेक्ट करते हो। सिंपल, समझे गुड एवरीबॉडी? चलो done. So this is how the whole system works of net present value. क्या ये अपने को है बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट इस कॉन्सेप्ट का? Unfortunately the answer is no. मतलब है बहुत ना के बराबर, इतना कोई इसमें अपने को एट फाइनल लेवल इतना भी बहुत ज्यादा यूज नहीं है, बट अपने को पता होना चाहिए, उतना नॉलेज अपन लोग ने ले लिया है। क्यों ना एक इसका एक सम भी मैं करवा दूँ तुम्हारे को, क्या बोलते हो? तो थोड़ा और क्लैरिटी आ जाएगा, राइट? अब मैं अगर बोल रहा हूँ नेट प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से, सो एक होता है present value of cash outflow. Cash outflow में कोई प्रॉब्लम नहीं, मशीन लिया कैश आउटफ्लो, बराबर, तो तुम्हारा कैश आउटफ्लो में कोई प्रॉब्लम नहीं। क्यों? क्योंकि कैश आउटफ्लो में क्या क्या आ जाता है, से purchase of machine is like a cash outflow, any other expenses, say installation expenses is a cash outflow. तो ये सारी चीजें, ये सारी चीजें जो है ना, ये सारी की सारी चीजें becomes a part of cash outflow. Okay, okay sir, but inflow में क्या आएगा बोलो? इनफ्लो में क्या आएगा? सो, मैं आपको बताता हूँ इनफ्लो में क्या आता है। इनफ्लो में आता है आपका sales minus expenses, revenue minus expenses is your inflow. Simple. जो भी आपने खर्च, जो भी आपका रेवेन्यू है उसमें से जो आपका खर्चा हो गया वो सारा का सारा इनफ्लो है।
बात तो सही बोल रहे हो सर एकदम आप, ये बात में दम है कि वो सारा का सारा इनफ्लो है, बट वर्ड यूज किया है यहाँ पे कैश इनफ्लो, वर्ड यूज किया है यहाँ पे कैश इनफ्लो। तो सर उससे क्या चीजें बदलती है, that is what now I want to tell you. सबसे पहले सेल्स होगा, आप कोई चीज बेचोगे बट वो बेचने के लिए आपको कुछ वेरिएबल कॉस्ट इंकर करना पड़ेगा, आपका कंट्रीब्यूशन आएगा। इधर तक सब सही है। लेस वेरिएबल कॉस्ट, ये आपका आ गया अर्निंग्स बिफोर डेप्रीसिएशन, इसमें डेप्रीसिएशन का बहुत इंपॉर्टेंस है, and tax, earnings before depreciation and tax. अब मैं क्या करूँगा पता है क्या, मैं करूँगा लेस डेप्रीसिएशन, तो मुझे मिल जाएगा अर्निंग बिफोर टैक्स। मैं करूँगा लेस टैक्स, मुझे मिल जाएगा अर्निंग्स आफ्टर टैक्स। क्या मैं इधर वर्ड यूज कर सकता हूँ क्या cash flow? The answer is no, this is not cash flow. Cash flow का मतलब होता है रियल कैश कितना आया है, रियल कैश कितना गया है। तो सेल्स करता हूँ तो क्या मेरे पास रियल कैश आता है? The answer is yes, मतलब आज नहीं तो कल रियल कैश आता है, डन। वेरिएबल कॉस्ट इंकर करता हूँ तो इमीडिएटली पैसा दे दिया ऐसा नहीं है, बट पैसा देना है आज नहीं तो कल, सो रियल कैश गया। फिक्स्ड कॉस्ट रियल कैश गया। तो जो भी मेरे रियल कैश इनफ्लोज और आउटफ्लोज है वो सारे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। फिर भी मैंने ये कैश फ्लो के उधर बाजू में क्रॉस मार्क मारा है, ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे लिया है लेस डेप्रीसिएशन। तो सर डेप्रीसिएशन क्यों माइनस किया? क्योंकि वो तो एक नॉन कैश एक्सपेंडिचर है। Guys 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 hello guys, can I say depreciation तो एक नॉन कैश एक्सपेंडिचर है, फिर मैंने उसको क्यों माइनस किया? Only for one thing, and that is that is because I am going to get a tax benefit of depreciation. जैसे ये टैक्स बेनिफिट ऑफ डेप्रीसिएशन मैंने ले लिया, मैं उसको वापस एड बैक कर दूँगा। अब मेरे यहाँ पे सिस्टम में जो भी बचा है वो सारा का सारा है कैश इनफ्लो, वो सारा का सारा है कैश इनफ्लो। ए समझ गए एवरीबॉडी? सर ये टैक्स बेनिफिट ऑफ डेप्रीसिएशन कैसे आता है? चलो आओ बताता हूँ मैं आपको। इसको समझाऊँगा मैं by using two profit and loss account.
अब देखो, मैं अगर इधर लिखता हूं मेरा gross profit, normal sales minus purchase और वो सब एडजस्टमेंट करके मेरा ग्रॉस प्रॉफिट आया फिफ्टी थाउजेंड, अ, से मेरा एक्सपेंसेस है, नॉर्मल एक्सपेंसेस है फाइव थाउजेंड, तो मेरा नेट प्रॉफिट कितना आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड। इसके ऊपर मेरे को टैक्स भरना पड़ेगा, से tax at the rate thirty percent, so forty five thousand का थर्टी परसेंट होता है थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। सो अपने को मिल जाएगा net profit after tax and that is thirty one thousand five hundred. समझ में आया क्या एवरीबॉडी? यस सर, ये तो पता है हमारे को। अब सुनना, अब सुनना ध्यान से मेरा नेक्स्ट एग्जांपल। मेरा नेक्स्ट एग्जांपल है, ये हुआ एग्जांपल वन, दूसरा है एग्जांपल टू। नेक्स्ट एग्जांपल में है मेरा पीएनएल अकाउंट। इस पीएनएल अकाउंट में है मेरा gross profit again fifty thousand, expenses five thousand, साथ में मैं इधर लिख देता हूं डेप्रीसिएशन टेन थाउजेंड। ध्यान से सुनना भी। अब मुझे मिल जाएगा नेट प्रॉफिट कितना, थर्टी फाइव थाउजेंड। इस पे मैं टैक्स माइनस करता हूं at the rate thirty percent, ten thousand five hundred. So क्या मिल जाएगा आपको, कहना इससे अपने को मिल जाएगा नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना, so thirty five thousand minus ten thousand five hundred, yes it is twenty four thousand five hundred, it is twenty four thousand five hundred. अब ध्यान से समझने की कोशिश करना, ध्यान से समझने की कोशिश करना। अब ये एक डेप्रीसिएशन की वजह से, ये एक डेप्रीसिएशन की वजह से देखो क्या हो रहा है। ये एक डेप्रीसिएशन की वजह से, अब डेप्रीसिएशन कोई रियल कॉस्ट तो नहीं है मेरा, करेक्ट। यहां पे मेरा टैक्स जो पहले मैं पे करता था थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, अब मैं टैक्स पे कर रहा हूं टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो क्या हुआ पता है क्या, इधर से मेरे को डेप्रीसिएशन एक्सपेंस, डेप्रीसिएशन एक्सपेंस की वजह से, डेप्रीसिएशन एक्सपेंस की वजह से मेरा टैक्स के ऊपर फोकस करो, जो टैक्स थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड था अब हो गया ये प्रीवियस 13,500 था, अब हो गया है 10,500। सो कहना इससे 3,000 मेरा टैक्स में बच गया, 3,000 मेरा टैक्स में सेविंग्स हो गया ना। ये था मेरा प्रीवियस टैक्स, ये है मेरा now tax. Can I से 3,000 मेरा टैक्स में सेविंग्स हो गया? बोलो यार हाँ या ना, एवरीबॉडी बोलो यार हाँ या ना। Yes sir, absolutely correct, spot on. 3,000 actual में मेरा टैक्स का सेविंग्स हुआ है। क्यों? क्योंकि मैंने इधर मेरे डेप्रिसिएशन को डेबिट किया, जिसकी वजह से पहले मैं 13,500, अब अभी भी ये नॉन कैश एक्सपेंडिचर है, इसको सपोज मैं डेबिट नहीं करता तो मेरा ये सिचुएशन होता, ऊपर वाला सिचुएशन होता, बट because मैंने डेप्रिसिएशन को डेबिट किया तो उसकी वजह से क्या हुआ बेनिफिट, मेरा टैक्स में सेविंग्स हुआ है। कितना सेविंग्स हुआ है टैक्स में? जितना मेरा डेप्रिसिएशन था उसका मल्टीप्लाई बाय टैक्स रेट। तो जितना मेरा डेप्रिसिएशन था, हेलो सुन रहे हो कि नहीं आप लोग, जितना मेरा डेप्रिसिएशन था इनटू जो आपका टैक्स रेट का परसेंटेज है, always that is going to be my tax savings on depreciation. तो डेप्रिसिएशन डेबिट करने की वजह से, ठीक है, क्या फायदा हुआ, टैक्स मेरा उतना कम हो गया। तो मैं डेप्रिसिएशन, मुझे पता है नॉन कैश है, बट वो मैं जानबूझ के डेबिट करूँगा, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कम टैक्स पे करूँगा, मेरा टैक्स बच गया। अब मेरे को पता है ये डेप्रिसिएशन मैंने खाली इनकम टैक्स को खुफिया बनाने के लिए यहाँ पे माइनस किया है। अब मैं क्या कर दूँगा, वापस से उसको एड बैक कर दूँगा ताकि मुझे मेरा रियल कैश फ्लोज मिल जाए, ताकि मुझे मेरा रियल कैश फ्लोज मिल जाए। ए समझ गए एवरीबॉडी? हाय बोलो बोलो, चल चल, एवरीबॉडी क्लियर है? मुझे पता है तुम लोग को ये सब चीजें पता है, तुम इंटर पास करके आए हो, बड़े लोग हो, बट मेरा फर्ज था कि तुम लोग को एटलीस्ट एक बेसिक में आइडिया दे दूँ। अब इंटर में होते तुम तो और दो तीन एग्जाम्पल देके मस्त दिमाग में घुसा था, आइडिया होगा तुम लोग को, इसके लिए खाली एक एग्जाम्पल से समझा रहा हूं। तुमको और क्लैरिटी चाहिए let me know, if not लिख लो बेटर रहेगा, इफ नॉट लिख लो बेटर रहेगा। Start, come on everybody.
हाँ भैया डन। चलो इसी के साथ इसी के साथ बढ़ते हैं अपन आगे एक एग्जाम्पल पे। देखो अभी इंस्टीट्यूट ने तो है ना ये एनपीवी एनपीवी को टोटली डिस्कार्ड ही कर दिया, उन्होंने अपनी बुक में कोई कुछ नहीं लिखा है उसके बारे में। तुम सोचो ना यार, CAPITAL BUDGETING जैसा चैप्टर और उन्होंने एनपीवी का कोई नामो निशान नहीं रखा है, कैन यू इमेजिन? तो इसके लिए फिर बाद में मैंने बोला कि चलो कोई बात नहीं, अपन ऐसा भेदभाव नहीं करेंगे इस चैप्टर के साथ, अपने को तो प्यारा है ये चैप्टर, अपन अपने लेवल पे थोड़े एग्जाम्पल और कॉन्सेप्ट्स डाल देंगे ताकि अपने को फील रहे यार CAPITAL BUDGETING का, है कि नहीं? चलो on that note guys, everybody let's start, let's start, write down. मैं भी एग्जांपल लिखवा रहा हूँ, सब लोग एवरीबॉडी एग्जांपल लिखेंगे। Start, come on, write down.
चलो टाइम is up. किया तुम लोग ने ट्राई, आया तुम लोग का कैश फ्लोस और आया तो बताओ क्या क्या आया है। वेरी गुड, जैन साहब ने बहुत दिनों बाद एंट्री ली है, बड़ा अच्छा लग रहा है उनके जवाब देखकर। सो, अपन लोग फाइंड आउट करते हैं नेट प्रेजेंट वैल्यू। उसके लिए अपने को चाहिए कैश फ्लोज। देखो कभी भी याद रखना, net present value is present value of cash inflows minus present value of cash outflows. बराबर है? अच्छा, present value of cash outflows कभी भी याद रखना, कैश आउटफ्लोज का मचमच होता ही नहीं है, इतना सिंपल होता है, दे दिया है। देखो purchase of a new machine 1 lakh, ले माइनस कर दिया हमने 1 लाख, माइनस कर दिया हमने 1 लाख। अब मेन क्या है बाबूजी, मेन क्या है? Present value of cash inflows, working note 1। इससे अपने को मिल जाएगा net present value, net present value. चलो अब नेट प्रेजेंट वैल्यू के लिए मेरे को चाहिए वर्किंग नोट 1 का present value of cash inflows. So let's start, we will write here present value of cash inflows. ठीक है, चलो बोलो क्या क्या आएगा यहाँ पे। Year 1 2, earning before depreciation and tax is given below. तो इधर मैं पहले लिख दूंगा earning before depreciation and tax.
Earning before depreciation and tax क्या आएगा? चार चीजें हैं यहाँ पे मेरे पास, देखो 45,000 आया, 30,000, 25,000, 35,000। सो वो अपन लोग पहले लिख लेंगे भाई। तो earning before depreciation and tax जो अपने को दिया हुआ है क्वेश्चन में। अगेन ना, मैं भी ये जो लिखवा रहा हूँ it is not a part of your syllabus at all, but एक थोड़ा बोलते ना किक स्टार्ट तो चाहिए ना अपने को यार, तो ये किक स्टार्ट है अपने लिए। 25,000 एंड 35,000, इसमें से अपन लोग माइनस करेंगे गाइस। क्या माइनस करने वाले हैं अपन लोग? Correct, less depreciation, because this is earning before depreciation. तो डेप्रिसिएशन को अपन लोग माइनस कर देंगे तो अपने को मिल जाएगा अर्निंग्स बिफोर टैक्स। फिर अपन माइनस कर देंगे टैक्स। अच्छा, टैक्स का परसेंटेज क्या है? 20%। सो इधर माइनस कर देंगे टैक्स एट the rate 20%, तो अपने को क्या मिल जाएगा? Earnings after tax. फिर क्या ये मेरा कैश फ्लो हुआ? नहीं, क्योंकि इसमें डेप्रिसिएशन माइनस किया हुआ है, जबकि depreciation is a non cash expenditure, पर हमने लिया क्यों है? खाली उसको उसका टैक्स बेनिफिट दिलवाने के लिए। तो अब उसका टैक्स बेनिफिट दिलवा दिया, अब ऐड कर देंगे डेप्रिसिएशन, तो मुझे क्या मिल जाएगा? कैश इनफ्लो। मुझे क्या मिल जाएगा? Cash inflow. समझ में आया एवरीबॉडी? बोलो बोलो, चल चल, डन। चल करें माइनस। चल डेप्रिसिएशन कितना दिया देखो, अभी डेप्रिसिएशन अपने को फाइंड करना पड़ेगा। एसएलएम मेथड है, लाइफ 4 इयर्स है। तुम लोगों को दिखा ये दो चीज, बस यही दो चीज मेन डिटरमाइनिंग फैक्टर है। एसएलएम मेथड है, लाइफ 4 इयर्स है, एसएलएम मेथड है, लाइफ 4 इयर्स है, right? So that's how the system works. So अभी मेरे को बताओ, हाँ, अभी मेरे को बताओ डेप्रिसिएशन कितना आएगा? तो working note 2, calculation of depreciation, we will say कि बॉस 1 लाख रुपए का कॉस्ट है, चार साल की जिंदगी है, twenty five thousand per annum is the depreciation. So यहां पे अपन लोग माइनस कर देंगे पच्चीस पच्चीस पच्चीस, twenty five thousand and twenty five thousand, right. चलो अर्निंग्स बिफोर टैक्स आ जाएगा मेरा ट्वेंटी थाउजेंड गाइस, यहाँ पे five thousand, zero in third case for now and ten thousand. अब मैं टैक्स माइनस कर दूंगा। अब ये डेप्रिसिएशन की वजह से टैक्स मेरे को जीरो पे करना पड़ रहा है, बट मेरा कैश फ्लो एक्चुअल में पच्चीस हजार हुआ है, ये फायदा है। ये जो थर्ड है ना, थर्ड, थर्ड ईयर, वो अपने को रियल में दिखाता है कि यार कितना अच्छा है डेप्रिसिएशन, है कि नहीं। चलो नेक्स्ट है मेरा ये, अ, tax twenty percent, so this will be four thousand, earnings after tax sixteen thousand, add back depreciation twenty five thousand, cash inflow मिल जाएगा फोर्टी वन थाउजेंड का। अच्छा everybody done sir. Then five thousand था, लेस ट्वेंटी परसेंट, सो वन थाउजेंड, सो ये आ जाएगा four thousand, add back depreciation twenty five thousand, we will get twenty nine thousand. Third year का निकाला हुआ है, फोर्थ ईयर का टू थाउजेंड, सो मेरे को मिल जाएगा eight thousand, add depreciation twenty five thousand, thirty three thousand आ गया। गॉट it guys. अब डिस्काउंटिंग फैक्टर की बारी है। सो लेट्स से अपना डिस्काउंटिंग फैक्टर अपन रखते हैं टेन परसेंट। तो चलो यहाँ पे मैं लिखवा देता हूं वो वाली चीज भी कि इधर ब्रैकेट में लिख देते हैं भाई, discounting factor of project at the rate ten percent. ठीक है, चलो अब last working note, that will be working note three R. Why? To calculate present value of cash inflows. मेरे पास है ईयर वन टू थ्री फोर, बोलो क्या क्या है? Forty one thousand, twenty nine thousand, forty one, twenty nine, twenty five, and 33,000, बराबर है। इसका discounting factor multiply by discounting factor at the rate 10%, बराबर है। सो क्या अपने को आता है कैलकुलेट करना? 1 डिवाइड बाय 1.1। याद रखना जब आप फ्यूचर वैल्यू फाइंड करते हैं तो आप कंपाउंड करते हो, यहाँ पे आप फ्यूचर से प्रेजेंट पे लेकर आ रहे हो तो आप डिस्काउंट करोगे। अच्छा, सो 1 डिवाइड बाय 1.1, यहाँ पे 1 divide by 1.1 square, 1 divide by 1.1 cube, 1 divide by 1.1 raise to 4. So it will be 1 divided by 1.1, 0.909, 0.826, 0.751, 0.683. Right? Finally, आ जाएगा अपना present value of cash inflows. बोलो 41,000 into 0.909 कितना होता है? 37269 plus 23954 plus 25,000 into 0.751. ये मेरे को बोलो तो टोटल कितना आता है? सर मेरे से कैलकुलेशंस करवा रहे, बताओ मेरे को फटाफट, चलो कितना आता है बोलो। 102537, परफेक्ट। सोचो जस्ट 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 मुझे मेरा नेट प्रेजेंट वैल्यू मिला है, मतलब जस्ट मेरा 10% जो मेरा कट ऑफ रेट है उससे जस्ट मेरे को थोड़ा ज्यादा है, तो मैं बोलूँगा चलो एक्सेप्ट कर ले, कट ऑफ रेट से तो मैं ज्यादा जा रहा हूँ। कट ऑफ रेट मतलब भाई इतना कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, इतना तो मेरे को मिलना ही चाहिए, समझे क्या एवरीबॉडी? अब कोई आम आदमी देखेगा तो क्या बोलेगा, 45,000 प्लस 30,000 प्लस 25,000 प्लस 35,000, तो एक लाख का एक लाख थर्टी फाइव थाउजेंड मिल रहा है, क्या खोटा? अरे खोटा ही है ये, गलत ही है ये। 35,000 थोड़ी ना मिल रहा है, 4 साल के उसमें स्प्रेड आउट होके मिल रहा है, तो इफेक्टिवली खाली 10 से 11% मिल रहा है तुम्हारे को यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में निकालते हो तो।
समझे क्या? गुड, चलो छाप लो, डन। तो ये एक बेसिक मैंने आप लोग को बता दिया है क्या होता है एनपीवी, एक रिकलेक्ट करवा दिया है। अब मैं आ रहा हूं, अब मैं आ रहा हूं अपने पे, and that is the final level, and that is CAPITAL BUDGETING with risk analysis. बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी, बहुत ही अच्छी तरह से हो जाएगा, don't have to worry, and I am here, why do fear. चलो guys, everybody pay attention now. हाँ चलो ये लिख लो, दो मिनट दे रहा हूं, लिख लो, चलो राइट डाउन प्लीज। चलो done guys. So I think okay sir, real life में हम डिस्काउंटिंग किस रेट से करते हैं? सो देख, जो भी तेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल होगा पहले तू कैलकुलेट करेगा थ्रू डिबेंचर्स, थ्रू लोन, जो भी तूने लिया होगा वो तेरा बाय डिफॉल्ट डिस्काउंटिंग रेट बनता है कि भाई उतना तो मुझे मिले ही मिले, फिर उसके ऊपर जो भी हो दैट इज ऑलवेज गुड, वैसा दैट्स द होल प्लान।
चलो एनीवेज मूविंग ऑन। अब मैंने जैसा आपको बोला कि मैं लेके चल रहा हूं आपको रियल, अब आपका समझ लो CA Final स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अब तक खाली अपना एक टाइम पास था कि अपन लोग कर रहे थे, अब अपन लोग आ रहे हैं CAPITAL BUDGETING using risk analysis. So we are now going to start this CAPITAL BUDGETING using risk analysis. CAPITAL BUDGETING using risk analysis. चलो अब इसमें there are various things और हर एक कॉन्सेप्ट के ऊपर एक एग्जाम्पल है। कितने कॉन्सेप्ट है मैं आपको बताता हूं। पहला कॉन्सेप्ट है जिसको अपन बोलेंगे स्टैटिस्टिकल टेक्निक। ये पूरा मैंने आप लोगों के लिए एकदम सिस्टमेटिकली बनाया हुआ है, काफी हेल्पफुल होगा आप लोगों को। स्टैटिस्टिकल टेक्निक, ठीक है। अभी मैं जो नोट लिखवा रहा हूं एकदम परफेक्टली लिख के देना। चलो, मेरे अगर मुझे अच्छा लगा मेरे TELEGRAM चैनल पे मैं पुट अप करूंगा with your name. Statistical technique में तीन पार्ट है हमारे, स्टैटिस्टिकल तीन टेक्निक में तीन पार्ट है। पहला पार्ट है based on probability, based on probability. दूसरा पार्ट है वेरिएंस और standard deviation, so based on variance और what we call as standard deviation. And third है मेरा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। ठीक है, डन। फिर चलते हैं अपन लोग सेकेंड पार्ट के ऊपर, फिर चलते हैं अपन लोग सेकेंड पार्ट के ऊपर। सो, मैं क्या करने वाला हूं, अब मैं से प्रोबेबिलिटी आप लोगों को जब पढ़ाऊंगा तो प्रोबेबिलिटी का एक एग्जांपल ले लेंगे, प्रोबेबिलिटी टेक्निक डन, फिर मैं इधर आके टिक मार्क कर दूंगा। फिर वेरिएंस का ले लेंगे एक एग्जांपल, टिक मार्क कर देंगे। कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का ले लेंगे, टिक मार्क कर देंगे। तो इससे क्या होगा, सारे कॉन्सेप्ट्स आपके with the one example clear हो जाएंगे। और वो एग्जाम्पल मैं कहां से लेने वाला हूं, आपके मॉड्यूल से ही लेने वाला हूं। सो अपने को टेंशन की बात ही नहीं है, अपना काम भी हो जाएगा। समझ रहे हैं, समझ रहे हैं आप? चलो सेकेंड पार्ट। जी हाँ, मॉड्यूल का एक एक क्वेश्चन लिया हुआ है यहाँ पे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सेकेंड है मेरा कन्वेंशनल टेक्निक।
सेकंड है मेरा कन्वेंशनल टेक्निक। मेरे को एक्चुअली ये चाहिए था थोड़ा, आ, क्या फॉर्मेट बोलूं मैं इसको, लैंडस्केप में करना था, बट ठीक है। इधर लिखो रिस्क एडजस्टेड एंड दूसरा, सो चलो इसको रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंट रेट एंड दूसरा सर्टेनिटी इक्विवेलेंट। सर्टेनिटी इक्विवेलेंट, ठीक है। एंड थर्ड टेक्निक, थर्ड टेक्निक है अदर टेक्निक्स। इसमें चार पार्ट है, चारों एकदम दिग्गज है। पहला सेंसिटिविटी एनालिसिस, दूसरा scenario analysis, third simulation analysis, and guys fourth decision tree, fourth decision tree. चलो प्लीज एवरीवन ये लिख लो, जैसे ये हो जाता है एक बार डन बोलो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। Come on everyone.
चलो डन, ओके आ जाओ, लेट्स नाउ कंटिन्यू। अब जैसा मैंने आप लोगों को बोला कि what I will do is pick up one method और उसका एग्जाम्पल करेंगे और उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला मेथड कौन सा है अपना बेटा गाइस? अपना सबसे पहला मेथड कौन सा है? Yes, the first method is probability. Statistical techniques का सबसे पहला कौन सा है? प्रोबेबिलिटी। तो इसको ऐसा नंबरिंग दे देते हैं अपन, A B C D E F G H I, ठीक है। तो सबसे पहला A, the method is probability technique.
Probability technique. चल अब इसमें क्या करना है आपको, simple methods are going to be very simple. मैंने तुमको स्टार्टिंग में ही बोल दिया है, मैंने सीए इंटरमीडिएट पे पढ़ाया है, इंटरमीडिएट लेवल पे मैं पढ़ा रहा हूँ सीए सीडब्ल्यूए को, एफएम CAPITAL BUDGETING मैंने वहाँ पे पढ़ाया है। उधर का लेवल बहुत अच्छा है अपने लेवल से, मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं। ये लेवल तो कुछ भी नहीं है, एकदम सिंपल है। आओ बताता हूँ कैसे। सबसे फर्स्ट जो मेथड है उसमें अपने को चाहिए that we will calculate the expected net present value. इसमें अपन लोग फाइंड आउट करते हैं expected net present value. So अब तक अपन लोग ने क्या कैलकुलेट किया था, अब तक अपन लोग ने जो एनपीवी कैलकुलेट किया था ना यहाँ पे, ये देखो, ये अपन लोग ने एनपीवी कैलकुलेट किया था। इसमें जो ये earning before depreciation and tax 45,000, 30,000, 25,000, 35,000, ये सब वो कंफर्म थे कि ये होने ही वाला है। बट सपोज मेरा प्रोजेक्ट है और मुझे नहीं पता है कि मेरा क्या होने वाला है फ्यूचर में कैश फ्लोज, तो ऑब्वियसली मुझे कुछ प्रोबेबिलिटी यूज करना पड़ेगा, राइट? सो यहाँ पे उन्होंने बोला है that we will use the word expected net present value. We will use the word expected, और जब भी वर्ड एक्सपेक्टेड आएगा पोर्टफोलियो में अपन लोग ने पढ़ा है, we will always have probability. क्या लग रहा है आपको, क्या आप अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में फाइनल एग्जाम्स क्लियर कर पाएँगे? तो आप आपका एक्सपेक्टेड रिजल्ट में बताएँगे। तो एक्सपेक्टेड रिजल्ट में आप लिखोगे कि ये प्रोबेबिलिटी है एफआर में, अ, मार्क्स आने का, एएफएम में मार्क्स आने का ये प्रोबेबिलिटी, ऑडिट में, लॉ में, टैक्स में, whatever. That's how you will calculate your expectations based on a probability. So wherever word expected is there, तू जहाँ जहाँ चलेगा, एक्सपेक्टेड बोलता है तो प्रोबेबिलिटी एक्सपेक्टेड को बोलता है मेरा साया साथ होगा, मेरा साया। समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, ये एक पुराना गाना है, तुमको नहीं पता होगा, इट्स ओके, चलो आ जाओ। तो expected NPV is equal to, अपने पेरेंट्स को पूछ लेना, तो ये है मेरा एक्सपेक्टेड एनपीवी। ऑलराइट, now कैसे कैलकुलेट होगा ये एक्सपेक्टेड एनपीवी? सो सीधी सी बात है, जो मेरा कैश इनफ्लो है, अभी मैंने तुम लोग को है ना बताते बताते बता ही दिया था ना कि ये जो मेरा कैश इनफ्लो है ये मेरा कंफर्म कैश इनफ्लो दिया हुआ है ये क्वेश्चन में। बट जब कंफर्म कैश इनफ्लो नहीं है, कैश इनफ्लो प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे है, यार मुझे लग रहा है कि फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी फाइव थाउजेंड आएगा, इसका मुझे लग रहा है ट्वेंटी परसेंट चांस है, थर्टी थाउजेंड होगा मुझे लग रहा है थर्टी परसेंट चांस है। ऐसे करते करते, ऐसे करते करते जब आप कैलकुलेट करेंगे ना, so that will give you expected NPV. So उसके लिए आपका present value of cash inflow भी एक्सपेक्टेड होगा बेस्ड ऑन प्रोबेबिलिटी। समझ में आया आपको? So it will start like this, present value of expected cash inflow, present value of expected cash inflow minus as usual present value of cash outflow. अब ये तो एक ही साल का होता है, फर्स्ट ईयर का ही, तो इसका तो कोई इतना लोड नहीं है। इससे आपको क्या मिल जाएगा? Expected net present value, please. हाँ भाई, ठीक है, चलो अब ये एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो कैसे फाइंड आउट करते हैं guys? So it will be net cash flow into probability, net cash flow into probability, ऐसे अपन एक्सपेक्टेड फाइंड करेंगे। एंड दूसरा है प्रेजेंट वैल्यू, दूसरा है प्रेजेंट वैल्यू। तो प्रेजेंट वैल्यू क्या है? प्रेजेंट वैल्यू विल बी आपका जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज आएगा यहाँ पे, यहाँ पे से, यहाँ पे से, ये जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज आएगा उसको अपने को डिस्काउंट करना पड़ेगा, वन प्लस डिस्काउंटिंग फैक्टर। ऐसा देखने में थोड़ा लग रहा है वाह my God so difficult, but जब करोगे तब लगे है तो लप्पू सा है। सो ये अपने को मिल जाएगा expected net present value. All yours, please write it down, come on everybody.
चलो डन एवरीबॉडी, लिख लिया ये। अब चलो, सो अब आप लोगों को करना है, आप लोगों को करना है। देखो सीधा question number 4 from the text book, 5 minute दे रहा हूँ मैं maximum. Your time starts now. आप मुझे करके बताएँगे ये question. I am waiting, start everybody. Can you brief once? अरे यार छोटी बात कर दी, चलो ब्रीफ करके बताता हूँ क्या है क्या नहीं, डोंट वरी, बताता हूँ, चलो आ जाओ।
तो देखो मैंने तुम लोग को आइडिया तो दे दिया था कि क्या होता है ये expected NPV. I think Manisha was not there, log out हो गई थी या व्हाटएवर। वापस से बताता हूँ। अभी जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज दिया हुआ है, अभी जो कैश फ्लोज दिया हुआ है ना, ये कंफर्म कैश फ्लोज है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी वाले टेक्निक में एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज देता है वो, तो एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज देगा वो, तो पहले अपने को उस जो कैश फ्लो दिया है उसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। I mean जो कैश फ्लोज देगा वो, वो प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे होगा। तो मुझे प्रेजेंट, वापस से बोलता हूँ, जो मुझे कैश फ्लोज दिया होगा वो कंफर्म कैश फ्लोज नहीं होगा, तो एक प्रोबेबिलिटी लगाएगा। तो जब cash flows with some probability आता है तो बन जाता है एक्सपेक्टेड कैश फ्लो। इस एक्सपेक्टेड कैश फ्लो को जब मैं प्रेजेंट वैल्यू पे लेकर आता हूँ, it is called as present value of expected cash flows. उसमें से जब मैं कैश आउटफ्लो को माइनस करता हूँ, एक्सपेक्टेड एनपीवी आ जाता है। सिंपल है रे। चलो आ जाओ, सॉल्व करवाता हूँ तुम लोग को। मुझे लगा तुम लोग ही खुद से कर पाओगे, एक्सप्लेनेशन दे दिया था मैंने, बट it seems, चलो आप लोग को ये चाहिए, मैं बता देता हूँ। सर ये तो देख के ही सॉल्व हो गया। एग्जैक्टली वही बोल रहा हूँ, पूरा चैप्टर ही ऐसा है। चल स्टार्ट करते हैं फटाफट यार, कंप्लीट करते हैं। ईयर वन कैश फ्लोज दिया हुआ है मेरे को चार, ये है सम एकदम सिंपल, बस फुकट के टाइम कंज्यूमिंग है यार, इसलिए इरिटेशन होता है। टाइम कंज्यूमिंग है, बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। चलो ठीक है ना, तुम लोग करना, बट मैं एक सिस्टम बता देता हूँ तुम्हारे को। तो अभी देखो यहाँ पे तुम्हारे पास तुमको कैलकुलेट क्या करने को बोला है उसने, रिक्वायर्ड पार्ट देखो, calculate the expected net present value using 10% discount rate if initial investment of the project is rupees is rupees 10,000. Sure. So कभी भी याद रखना, अपने को पहले फॉर्मेट लिख देने का। एक्सपेक्टेड नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है, एक्सपेक्टेड नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है, it is present value of cash inflows. But because यहाँ पे प्रोबेबिलिटी है, we will not write directly present value of cash inflows, we will write, हाँ समझे, we will write expected present value of cash inflows, फिर minus present value of cash outflows, तो मिल जाएगा क्या, correct, expected net present value. Expect present value of cash outflow दिया है, उसमें कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है, वो हमारे को पता है दस हजार का हमारे को मशीनरी खरीदना पड़ेगा, वो हमने लिख दिया। राइट? अब खाली एक चीज बचती है, expected present value of cash inflow कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो आ जाओ कैश इनफ्लो और उसका प्रोबेबिलिटी। सो ईयर वन कैश इनफ्लो और उसका प्रोबेबिलिटी। कैश फ्लो कितना है? कैश फ्लो 2000, 4000, 6000, 8000, 2000, 4000, 6000, 8000। प्रोबेबिलिटी कितना है? Point one, point two, point three, point four, point one, point two, point three, point four. So क्या मिल गया ये? ये हमारे को मिल गया एक्सपेक्टेड कैश फ्लो। कब का? ईयर वन का, समझे? ईयर वन का मेरे को ये एक्सपेक्टेड कैश फ्लोज मिल गया, समझे तुम लोग? तो कितना आता है ये? 200, 800, 1800, 3200, टोटल 5 और 6, 6000। तो ईयर वन का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आ गया 6000। वैसे ईयर टू का फाइंड करेंगे, ईयर थ्री का फाइंड करेंगे और उसको रिस्पेक्टिव डिस्काउंटेड रेट से डिस्काउंट कर देंगे, अपने को मिल जाएगा expected present value of cash inflow. समझ में आ गया सिस्टम तुम लोग को? That's it, that's it. Great, Deepak का आंसर्स भी आ गया है, very good. Year two and year three same way में आपको कैलकुलेट करना है, सीधी सी बात है। डोंट एक्सपेक्ट मी के भाई ये कैलकुलेटिव पार्ट पे मैं इतना टाइम डालूँगा मेरा खुद का। तो 4800, 4200, thank you Deepak, I will rely on you. 4800 and 4200। अब इसको डिस्काउंट करना पड़ेगा, हेलो ध्यान रखना, इसको डिस्काउंट करना पड़ेगा, हाँ वो चीज भूलना मत। सो जब आप इसको डिस्काउंट करोगे तो आपको मिल जाएगा expected present value of cash inflow. Expected present value of cash inflow क्या? 6000 divide by, can I से डिस्काउंटेड रेट 10% है, 1.1 प्लस 4800 डिवाइड बाय 1.1 स्क्वायर, 4200 डिवाइड बाय 1.1 क्यूब, क्या मिल जाएगा? 6000 डिवाइड बाय 1.1, ऐसा नहीं होगा, हाँ तो वो इंडिविजुअली कैलकुलेट करना पड़ेगा। 545439, मेरे को टोटल बोल देना सृष्टि, टोटल बोल देना, टोटल 12573 आ रहा है, वेरी गुड। ये मैंने ऐसे बताया है, तुम लोग नॉर्मल उसमें कैलकुलेट कर सकते हो, तुम लोग ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हो भाई, 6000 और ऐसे ही करना है actually. Discounting factor at the rate 10%, 6000, 4800, 4200, ठीक है, point nine oh nine, point eight two six, point seven five one, and then finally present value, expected present value of cash inflow मिल जाएगा, समझे? Got it. 12574, 12574, expected net present value 2574. Hey, समझ गए एवरीबॉडी, ऑल योर्स। 2 मिनट दे रहा हूं, देख लो, कुछ डाउट हो पूछ लो, if not we will move on. Please please everybody. चलो क्लियर है गाइस, डन। कैसा लगा? इजी लप्पू, गुड। सेकंड पे आ जाओ, second technique, second and third साथ में करेंगे। जी हाँ, तो कौन सी है सेकंड टेक्निक? वेराइंस वाली, एंड थर्ड है स्टैंडर्ड डिविएशन। दोनों वर्ड सुने सुने हैं। हाँ, so B variance and standard deviation. चलो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन अलग से कर लेंगे। हाँ, तो variance and standard deviation. So we will put B का जो वर्किंग है, and that is variance slash standard deviation. इन दोनों के तुम लोग को टर्म वो तो पता ही है ना, सिंबल्स, ये वेराइंस का है, ये स्टैंडर्ड डिविएशन का है, ठीक है। चलो, so let's start, let's start. बोलो सबसे पहले क्या आएगा? वेराइंस, राइट?
राइट, टेल मी क्या आएगा वेरिएंस में? एनी आइडिया? क्या करते थे अपन, याद है? X minus x bar the whole square into probability, बराबर है। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में यही करते थे, याद है कि अपना एवरेज रिटर्न कितना है, एवरेज रिटर्न जो भी है उससे बाकी सब रिटर्न माइनस करेंगे तो पता चलता कितना डिविएशन है। जो डिविएशन है उसको स्क्वायर करते थे because we wanted a number, otherwise वो जीरो हो जाता था टोटल करने पे। So x minus x bar the whole square into probability, याद आया तुम लोग को? बस यहाँ पे भी वही वर्ड यूज करना है, आई मीन यहाँ पे भी यही फॉर्मूला यूज करना है, खाली x will be replaced by expected present value of cash inflows, बस that's it. So net cash flows minus expected net cash flow. Expected net cash flow कैसे फाइंड करते हैं वो तुम लोग को अभी सिखाया था। ये रहा, ये है एक्सपेक्टेड नेट कैश फ्लो। ये जो 6000 है वो क्या है? Expected net cash flow, expected net cash flow of 1 year. This is what is this called? This is expected net cash, sorry, cash flow of year 1. ठीक है, गॉट इट? चलो बस लिख लो। हाँ, अब मुझे बताओ वेरिएंस क्या है? आई मीन वेरिएंस ये है तो स्टैंडर्ड डिविएशन क्या होगा? हाँ वही है भाई, it is, it is, it used to be,
क्या अपन भी आ जाना ऊपर नाश्ता करने।
it is.
इतना सारा क्यों देखते हो? नहीं नहीं, थोड़े बहुत आप लोग भी खा लोगे होता है।
ठीक है,
अरे चलो बाय बाय।
प्लीज कॉपी, कॉपी करो और क्वेश्चन 5 स्टार्ट करो, कॉपी करो और क्वेश्चन 5 स्टार्ट करो।
चलो किया ट्राई, नोट्स वाला पेज चाहिए तुमको। अ, क्या बोल रहे हैं sir, expected net cash flow में भी यहाँ पे अपन लोग वरायंस निकाल रहे हैं, यहाँ पे अपन लोग कैश फ्लोज निकाल ही नहीं रहे, अपन लोग खाली वरायंस निकाल रहे हैं कि, कि अपन ने जो सोचा है उससे एक्सपेक्टेड जो अपने को लग रहा है उससे कितना डिविएट होगा मेरा कैश फ्लोज, तो वो मेरा रिस्क हो गया। भाई मेरे को लग रहा है कि मेरा 35,000, 45,000, 50,000 आएगा, बट नहीं आया तो क्या, तो वो डिविएशन वेरिएशन जो है वो मेरा रिस्क हो गया, वो मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ।
हाँ हाँ ये वही है प्रोबेबिलिटी वाला, पोर्टफोलियो वाला। चलो फटाफट करते हैं। तो अगेन अब इसको है simple but just that lengthy method है, चलो करना तो पड़ेगा। सो फर्स्ट सबसे पहले आपका काम होता है expected net cash flows find करेंगे। मेरे पास यहाँ पे दो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट ए प्रोजेक्ट बी, दोनों का मैं expected net cash flows find करूंगा। So question number five, calculation of expected net cash flow, expected net cash flow, calculation of expected cash flow, ठीक है, of project A and project B, of project A and project B, project A, project B. बोलो क्या क्या आएगा यहाँ पे प्रोजेक्ट ए में? Expected net cash flow find करेंगे अपन। ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, सी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है, ई भी हो सकता है, जो भी होगा उसका cash flow 8, 10, 12, 14, 16, 8, 10, 12, 14, 16, multiply by probability 0.1, 0.2, 0.4, 0.2, 0.1, 0.1, 0.2, 0.4, 0.2, 0.1. बोलो 800, 2000,
आप मेरे को बोलते हैं ना,
4800,
आज सबसे बड़ी गलती मैंने ये कितने आओ अभी आप लोग मेरे घर पे लंच
2800 एंड 1600।
क्या करते हैं यार, इतना सारा कोई नहीं होता है। बोलते तो कहीं मैं लंच और डिनर नहीं बना।
चलो फाइनली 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 अपने को मिल जाएगा एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो। क्या मिल जाएगा? एक्सपेक्टेड कैश इनफ्लो। बोलो कितना आ रहा है?
नहीं
आ,
तो मैं बोली कि मैं आपको बोलूँ थोड़ा मतलब वो कैसे जाएगा पता नहीं, मेरे को लगा पूरा फैमिली ऊपर आ रहा है खाने में। आप आंटी को बोलो नहीं नहीं मत बोलो, हाँ। हम्म, तो भगवान
चलो ठीक है,
हाँ।
सो एक्सपेक्टेड तो कितना आ जाएगा देखो, 800 प्लस 2000 प्लस 4800 प्लस 2800 प्लस 1600 and it will be 12,000 and it will be 12,000। चलो सेम वे में आप लोग expected net cash flows find करोगे प्रोजेक्ट बी का। ऑलराइट, सो देखो कितना आएगा यहाँ पे, बोलो कितना आ जाएगा तुम लोग का यहाँ पे, it will be same way में फाइंड करके बताओ, 16,000। Got it, done. अब, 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 अब क्या करना है, अब क्या करना है, what is going to be the next step? So ये एक मेरे को मिल गया है। अब यार अपन लोग बचपन से जो करते आए वही वाली चीज करनी है। सो अब अपन लोग करेंगे कैलकुलेशन, क्या, variance of project A, variance of project A. So 8000 expected cash, uh, sorry cash flows minus expected cash flows 12,000, बराबर है इसका स्क्वायर, बट इसको मल्टीप्लाई करना है प्रोबेबिलिटी के साथ, तो इसका प्रोबेबिलिटी है 0.1, मल्टीप्लाई बाय 0.1 इक्वल टू, बस अब यही करते जाओ। सो 8000 के बाद 10 12 14 16, 10 12 14 16, जय बात into point two, point four, point two, point one, ठीक है। चलो अब तुमको लग रहा है ये कैलकुलेशन पार्ट मैं करूँगा, नहीं, मेरा काम था आप लोग को यहाँ तक लेकर आना। अब वराइंस आ गया है, जैसे ही वराइंस आएगा मुझे ये मिल जाएगा। चलो अब तुम लोग कैलकुलेशन करो, हम तो चले भाई यहाँ से, टाटा बाय बाय। अब यहाँ पे मैं कर रहा हूँ स्टैंड, मतलब लेक्चर चालू है रे बाबा, बस अब इसको वराइंस को रूट कर देना, मिल जाएगा स्टैंडर्ड डिविएशन। टाइम स्टार्ट्स now, ठीक है। चलो प्रोजेक्ट ए का और उसके बाद प्रोजेक्ट बी का, स्टार्ट एवरीवन। हाँ भाई कितना हुआ? हम्म, किया तुम लोग ने सॉल्व? देखो कितना हुआ, बताओ बताओ आंसर्स बताओ यार, ऐसे क्या चुप बैठे हो? पूरा हो गया सर, तो आंसर क्यों नहीं लिखा है भाई? पूरा हो गया तो मुझे कैसे सपना आएगा कि तुम्हारा पूरा हो गया? हुआ मैं, हुआ मैं। क्यों रे दीपक, कहाँ जाना है तेरे को? क्यों रे दीपक, कहाँ जाना है बेटा तेरे को? सो ये आता है 48 लाख और 48 लाख का रूट कर लेंगे।
2190 या 2191। डन। चलो चलो यार नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे चलेंगे रादर। सो ए हो गया मेरा, बी हो गया मेरा, जो जो हो गया उसको टिक मारू। <clears throat> अब चलते हैं सी पे, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। आप हंसोगे जब आप सी वाला देखोगे ना, आप हंसोगे। जी हाँ, आप हंसोगे। पता है क्यों? देखो मैं बताता हूँ क्यों। क्योंकि थर्ड है मेरा <clears throat> कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। इसका फॉर्मूला देखना और आपको लगेगा कि हाँ सर ये तो हो गया एग्जैक्टली। चलो let's write down. Coefficient of variation will be COV equal to standard deviation upon hmm, expected return slash expected cash flow. ठीक है, चलो स्टैंडर्ड डिविएशन है अपने पास, अपने पास एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन मिल जाएगा। समझे? यही क्वेश्चन का निकालो ना। सो, इसी क्वेश्चन का कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालना है, प्रोजेक्ट ए का, प्रोजेक्ट बी का, प्रोजेक्ट ए का Project A, project B. So COV क्या स्टैंडर्ड डिविएशन क्या आएगा? 2190.91 upon expected cash flow 12,000। तो 2190.91 divide by 12,000 and it is 0.1826। And दूसरा है बी का, बी का तो मैंने फाइंड आउट नहीं किया, मैं इसमें से देख लेता हूँ। 4195.23 डिवाइड बाय 16,000, 0.2622। एंड याद रखना लोअर द बेटर। पूछो क्यों? क्योंकि ध्यान से समझना, standard deviation represents risk and <clears throat> जो भी चीज न्यूमरेटर में होती है ना, ठीक है, जो भी चीज न्यूमरेटर में होती है वो जितनी ज्यादा होती है उतना अपने लिए सी न्यूमरेटर का कोई चीज है वो उसका रिप्रेजेंटेटिव बन जाता है। तो अगर स्टैंडर्ड डिविएशन न्यूमरेटर पे है तो 1 से ज्यादा जितना होगा, मतलब वो न्यूमरेटर जितना ज्यादा होगा उतना वो रिप्रेजेंट करेगा उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को। तो अपने को रिस्क देखना है यहाँ पे, स्टैंडर्ड डिविएशन न्यूमरेटर पे तो वो रिस्क दिखा रहा है अपने को। तो प्रोजेक्ट ए और प्रोजेक्ट बी अपने को रिस्क कम चाहिए, तो जो न्यूमरेटर है, जो रिप्रेजेंटेटिव है, वो अगर रिटर्न होता तो मैं बोलता हायर the better, क्योंकि हमको वो ज्यादा चाहिए। बट जो न्यूमरेटर है वो रिस्क है, we want it lower to be better, तो it is lower the better. समझे? मैं बता लिखवा देता हूँ, डोंट वरी, लिखो। In a fraction, in a fraction the numerator represents the overall scenario. And if the numerator represents return, then we want it to be as high as possible. But however, if the numerator represents standard deviation, that is risk, then we want it to be lower as much as possible. And therefore, we will say that COV has the representation of numerator by standard deviation, which is a measure of risk, which we always want to be lower. Samjhi Gudu, everybody? ठीक है, so lower the better. Select project A. Oh yeah, it is return. Disadvantages of technology. Thank you, Manisha. Thank you. Done. तो A, B, C तीनों पार्ट अपने इसी के साथ हो गए गाइस। समझ में आ गया? जो मैंने बोला था वो सच है ना, एकदम लप्पू सा है। यस, चलो नेक्स्ट के ऊपर चलते हैं। <clears throat> D, D के ऊपर चलते हैं। डी, D is, sir आपने जो क्लास स्टार्ट होने पे म्यूचुअल फंड का एग्जांपल दिया था कि थ्री लाख पंद्रह साल बाद देंगे, अभी एक लाख देंगे, तो उसमें कैश इनफ्लोज की डिस्काउंटिंग कौन से रेट को लेके करते होंगे? तो वो लोग डिस्काउंटिंग नहीं करते हैं, अपने को आईआरआर फाइंड करना पड़ता है और उससे अपने को पता चलता है that what exactly is the discounting rate. तो उन्होंने डिस्काउंट कर ली होती है, बट अपने को आईआरआर के मेथड के थ्रू फाइंड करने का कि कौन सा वो लोग ने मेथड यूज किया हुआ है। But in general it is basically connected to your fixed deposit interest rate. Fixed deposit interest rate से वो कनेक्टेड है। ठीक है, चलो next, D, risk adjusted discount rate, R A D R, copy. चलो, मेरे यहाँ एक पॉलिटिकल पार्टी है जो एटी डी जी जी सी में डोनेशन पर सेवन परसेंट लेते हैं, वो सब, वो सब में नहीं पढ़ने का रे। ये पॉलिटिकल पार्टी के डोनेशन वोनेशन सब इनकम टैक्स के स्क्रूटिनी में आते हैं and becomes a mess. Don't do all of that. चलो let's start. बहुत सिंपल, मतलब लप्पू का भी भाई है ये। रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट बोलता है that R A D R will be, ये क्या है? आर ए डी, डी क्या है? डी है डिस्काउंटिंग रेट, ठीक है। अच्छा, आर ए डी आर का मतलब रिस्क को भी एडजस्ट करना है, डिस्काउंटिंग रेट में रिस्क को भी एडजस्टेड करना है, तो रिस्क फ्री तो चाहिए ही, रिस्क फ्री तो चाहिए ही, साथ में प्लस रिस्क प्रीमियम भी चाहिए, रिस्क प्रीमियम भी चाहिए। सो, इतना रेट रिस्क फ्री तो चाहिए ही, साथ में it should also include risk premium, return for bearing extra risk, return for bearing extra risk. बस, तो आपका डिस्काउंटिंग रेट क्या होगा?
बोलो डिस्काउंटिंग रेट क्या होगा? Correct, it will be risk free plus risk premium. Therefore discounting rate will be risk free plus risk premium. Simple. आ जाओ क्वेश्चन नंबर, uh, 7 पे आ जाओ। अच्छा by the way question number 6 तुम लोग का होमवर्क है, एक्चुअली 6 हो ही गया ना अपना, हाँ तो दे देता हूँ, लिख देता हूँ। चलो, An enterprise is investing rupees 100 lakhs in a project. Present value of cash outflow. Risk-free return is 7%. Risk premium expected by the management is 7%. 7 plus 7, 14% का मेरा एडजस्टेड रेट आ जाएगा यार। समझे क्या तुम लोग? खोपड़ी समझे नहीं। Following is the estimated cash flows over the life of the project. Find net present value based on risk-free rate and risk-adjusted discount rate. Risk-free rate and risk-adjusted discount rate. आ जाओ क्वेश्चन नंबर 7 पे। 1 2 3 4 5, फिर कैश फ्लोज 25 60 75 80 65। ठीक है, अब डिस्काउंटिंग फैक्टर, दो तरह के डिस्काउंटिंग फैक्टर है अपने पास।
हाँ भाई ठीक है। सो अब यहाँ पे दो है, एक डिस्काउंटिंग फैक्टर सेवन परसेंट वाले के हिसाब से कैलकुलेट करो और तो ये आ जाएगा मेरा एनपीवी, एंड दूसरा फोर्टीन परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट करो, वो आ जाएगा एनपीवी। तो इधर आ जाएगा एनपीवी बेस्ड ऑन सेवन परसेंट। अभी डिस्काउंटिंग फैक्टर फोर्टीन परसेंट भी ले लो, फिर उसका आ जाएगा एनपीवी। हो गया, दैट्स इट। अब तुमको लग रहा है कि ये पूरा सॉल्विंग मैं करने वाला हूं, हाँ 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 हाँ, चलो एक कर लेते हैं। One divide by one point zero seven, point nine three five, and इसका आ जाएगा पॉइंट एट सेवन सेवन। बस कर लो अभी कैलकुलेट अपने हिसाब से। Present value of cash inflows, present value of cash outflows, and you will get the answer. देख लेते हैं, आ जाओ। सो सेवन परसेंट के हिसाब से आ रहा है two forty four point three four,
कितना बज गया?
बराबर है, लेस हंड्रेड तो one forty four point three four, और दूसरा है one ninety nine point seven nine, तो ये आता है नाइन्टी नाइन पॉइंट सेवन नाइन। चलो डन, बस हो गया। यही है हमारा जवाब, ठीक है।
Any question still here? सब लोग को इधर तक क्लियर है? चलो डन। आज के लिए आई थिंक इतना ही काफी है। अच्छा हुआ है अपना ए टू डी पार्ट हो गया है, कल अपने बाकी के पार्ट हो जाएंगे with one one example and we'll be looking very very systematic and smooth. Time for me to say hasta la vista guys. Take care, keep smiling. Thank you so much. Bye bye.